आज हम बनाएंगे राजस्थान की बहुत ही फेमस दाल बाटी चूरमा। आज मैं इस रेसिपी में आपको बताऊंगी बाटी बनाने का दो तरीका, और ये बाटी बाहर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट बनती है और अच्छे से पकी हुई बाटी कैसे बनाते ये बताऊंगी। साथ ही में एकदम टेस्टी दाल बाटी की दाल बनाएंगे और फिर वही बाटी यूज़ करके चूरमा बनाएंगे। बहुत ही आसान और बहुत ही टेस्टी रेसिपी है।
हेलो फ्रेंड्स, Netra's Kitchen में आपका स्वागत है। तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी को शुरू करते हैं।
दाल बाटी चूरमा बनाने के लिए सबसे पहले हम दाल को उबाल लेंगे। तो यहाँ पर हम वन फोर कप चना दाल लेंगे, वन फोर कप मसूर की दाल लेंगे, वन फोर कप तुअर की दाल लेंगे, वन फोर कप उड़द की दाल लेंगे, वन फोर कप मूंग दाल लेंगे। सारे दाल को सेम क्वांटिटी में लेना है। अब सारे दाल को दो से तीन बार अच्छे से पानी से धो लेना है, यानी कि जब तक पानी आपका क्लियर ना हो जाए तब तक इसे धोना है। तो यहाँ पर इसमें पांच प्रकार की दाल यूज़ की जाती है। इसे पंचमेल भी दाल कहा जाता है और पांच दाल सेम क्वांटिटी में लेना है। एक बार आपने दालों को अच्छे से धो लिया, उसके बाद हम इसमें पानी डाल देंगे और लगभग दो घंटे के लिए दालों को भिगोना है। दो घंटे के बाद ये दाल अच्छे से फूल जाएगी। अब जो ये पानी है ना, इसे निकालना है। पानी निकालने के बाद इसे कुकर में डाल देंगे। अगर आपके पास कुकर नहीं है तो आप इसे पतीले में भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर दाल को मैंने कुकर में डाल दी है। अब हम इसमें पानी डाल देंगे। तो यहाँ पर मैं दो कप पानी डाल दूँगी। साथ ही में थोड़ा सा नमक डाल देंगे और आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे। हल्दी पाउडर से दाल जल्दी पक जाएगी। अब कुकर का ढक्कन लगाकर मीडियम फ्लेम पर छः सीटी आने तक इसे पकाएंगे। छः सीटी होने के बाद गैस को बंद कर देंगे और कुकर को थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। उसके बाद कुकर का ढक्कन खोल देंगे। बीच में आप इसे नहीं खोले तो यहाँ पर दाल को हमने उबाल लिया। पहले हम बाटी बनाएंगे फिर दाल बनाएंगे। बाटी का डो लगाने के लिए यहाँ पर हम गेहूं का आटा लेंगे। मैंने यहाँ पर तीन कप गेहूं का आटा लिया है। साथ ही में आधा कप सूजी लेंगे, आधी छोटी चम्मच Baking soda डाल देंगे, एक छोटा चम्मच अजवाइन डाल देंगे। अजवाइन को इस तरीके से हाथों से ऐसे क्रश करके डालें इसमें और स्वादानुसार नमक डाल देंगे और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे हाथों से। इसमें आप सूजी का इस्तेमाल बड़ी या फिर छोटी कोई भी कर सकते हैं और इसे हाथों से ऐसे मिक्स कर लेंगे। उसके बाद इसके अंदर तीन बड़े चम्मच घी डाल देंगे। घी और आटे को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको घी पसंद है तो आप इसमें और भी ज़्यादा घी डाल सकते हैं। तेल का इस्तेमाल इसमें ना करें। दोनों हाथों से इसे अच्छे से रब करना है, अच्छे से मिलाना है ताकि घी और आटा अच्छे से मिक्स हो जाए। हमारी बाटी जो है एकदम परफेक्ट बने और मोइन भी अच्छे से लग जाए। मोइन को चेक करने के लिए आप आटे को इस तरीके से हाथों से प्रेस करें। ये देखिए ऐसा जुड़ना चाहिए, इसका मतलब हमारा आटा का मोइन अच्छे से परफेक्ट लगा है।
आटे में मोइन लगाने के बाद हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल देंगे। यहाँ पर डेढ़ कप पानी लिया है मैंने और इसमें आप थोड़ा थोड़ा करके ही पानी यूज़ करें और आटे का एक कड़ा डो बना ले। एक बार ये आटा एक साथ आ जाए तब हम इसे अच्छे से गूंद लेंगे। थोड़ी सी मेहनत लगती है क्योंकि ये थोड़ा सा आटा हार्ड होता है, तो इसे अच्छे से दो से तीन मिनट के लिए गूंद लीजिए ताकि आपका आटा अच्छे से मिल जाए। इसे सॉफ्ट नहीं गूंदना है, कड़ाई रखना है। एक बार आटे को आपने गूंद लिया तो इसे गीले कपड़े से ढक के 10 मिनट तक रेस्ट देना है ताकि आटा थोड़ा सा ढल जाए और बाटी हमारी इजीली शेप हो। 10 मिनट के बाद आपको इसका पेड़ा बना लेना है और बाटी को शेप देना है। ऐसे थोड़ा सा आटा लेंगे, उसका एक गोल बना लेंगे। एक बार आपने इस तरीके से राउंड बना लिया, उसके बाद अंगूठे की मदद से इस तरीके से शेप देना है। इसकी एक कटोरी बनानी है, जैसे पराठे वगैरह में स्टफिंग भरते ना, इस तरीके से कटोरी बनानी है। इसकी कटोरी बनाने के बाद इसकी जो किनारे है ना, किनारों को एक साथ लाना है। किनारों को मिलाने के बाद फिर से इसका गोल शेप देना है। ये प्रोसेस इसलिए किया जाता है ताकि बाटी अंदर से पक जाए। बाटी को एक बार गोल शेप कर लिया, उसके बाद इसके ऊपर इस तरीके से एक प्लस बनाना है। एक चाकू की मदद से इस तरीके से बाटी के ऊपर शेप बनाना है। तो सेम तरीके से बाकी की बाटी बना लेंगे। तो बाटी को मैं एक बार और दिखाती हूँ कैसे शेप करना है। तो बाटी को शेप करना बहुत ही आसान है। बाटी को तो पकाने के लिए कई सारे अलग-अलग तरीके होते हैं। ट्रेडिशनली तो बाटी को कोयले के ऊपर पकाया जाता है, बहुत ही टेस्टी लगती है। घर पर भी अलग-अलग तरीके से पकाते हैं। मैं यहाँ पर अप्पे पैन और कढ़ाई में कैसे बनाते हैं ये बताऊँगी। आप इसे कुकर में या फिर कढ़ाई में या फिर अप्पे पैन में बना सकते हैं। जो भी आपको प्रोसेस इजी लगे वो करें। यहाँ पर सारी बाटी तैयार कर ली है मैंने। अब इसे गीले कपड़े से ढककर रख देंगे साइड में ताकि ऊपर से बाटी ड्राई ना हो। पहले हम अप्पे पैन में बाटी बनाएंगे तो गैस के ऊपर यह मोल्ड रख देंगे और इसे अच्छे से गर्म कर लेंगे। बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, मीडियम गर्म होना चाहिए, नहीं तो ये बाटी जल जाएगी। एक बार ये मोल्ड गर्म हो जाए तो इसके अंदर थोड़ा सा घी लगाएंगे। घी लगाने के बाद एक एक करके ये सारी बाटी डाल देंगे। सारे बाटी को डालने के बाद इसे आपको ढक देना है और ढककर चार से पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकाना है। आराम आराम से पकाना है तो ही आपकी बाटी अंदर से पक जाएगी। हाई फ्लेम पर इसे पकाओगे तो ये बाटी कच्ची रहेगी और खाने में भी अच्छी नहीं लगेगी। पाँच मिनट के बाद ढक्कन खोल देंगे। इस बाटी को इस तरीके से पलटना है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर पकड़ना शुरू कर दिया बाटी ने। और फिर इसके ऊपर थोड़ा-थोड़ा घी सारी बाटी के ऊपर इस तरीके से लगाना है। घी लगाने के बाद फिर से इसे ढककर चार से पाँच मिनट के लिए एकदम लो फ्लेम पर सेम तरीके से पकाना है। ये जो प्रोसेस है ना पलटने का और घी लगाने का, आपको दो से तीन बार करना है जब तक कि आपकी बाटी दोनों तरफ से एकदम क्रिस्पी और गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो मैंने इसे तीन बार पलटाया था, तो इस तरीके से पकाया, आप देख सकते हैं।
लगभग 20 से 25 मिनट में आपकी बाटी पक जाएगी। चेक कर लेंगे। आप देख सकते हैं बाटी हमारी एकदम दोनों तरफ से अच्छे से क्रिस्पी और एकदम गोल्डन ब्राउन हो चुकी है और ये हमारी बाटी बनके तैयार है। पहला तो तरीका हो गया, अब दूसरा तरीका बताऊंगी बाटी कैसे बनाए थे। तो कढ़ाई को मैंने पाँच मिनट पहले गरम कर लिया था। अब हम इसमें केक टिन में ये बाटी को रख देंगे। घी वगैरह कुछ भी नहीं लगाना है, बस इसे ऐसे ही रख देंगे और इसे ढककर मीडियम फ्लेम पर 20 मिनट तक पकाना है। फिर 15 मिनट के बाद इसे पलट देंगे ताकि ये दोनों साइड से अच्छे से पक जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे से भी अच्छे से बाटी पक चुकी है। फिर से इसे ढककर पाँच मिनट और पकाएंगे। अब पाँच मिनट के बाद इसका ढक्कन खोल देंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं दोनों साइड से भी अच्छे से पक चुकी है बाटी। इसे हम निकाल लेंगे। तो जो आपको इजी लगे उसमें आप बाटी को पकाए। अब यहाँ पर घी लेंगे, घी गर्म होना चाहिए। इस बाटी को उठाकर इस घी के अंदर डाल देंगे। दाल बाटी में घी बहुत ही ज़्यादा होता है तो ही ये बाटी अच्छी लगती है। इस डो से चौदह से पंद्रह बाटी बनके तैयार होगी। इस तरीके से बाटी को डिप करेंगे घी में और बाटी को निकाल लेंगे और एक प्लेट में रख देंगे। सेम तरीके से सारी बाटी को ऐसे ही घी में डिप करेंगे और प्लेट में निकाल लेंगे। तो ये हमारी दाल बाटी की परफेक्ट बाटी बनके तैयार है। अब दाल को तड़का लगाएंगे। तड़का लगाने के लिए एक बड़े बर्तन में तीन बड़े चम्मच घी डाल देंगे। घी एक बार गर्म हो जाए तब हम इसमें एक छोटा चम्मच जीरा डाल देंगे। साथ ही में दो से तीन सूखी लाल मिर्च डाल देंगे। एक बड़ा चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन डाल देंगे। एक बड़ा चम्मच बारीक कटा हुआ अदरक डाल देंगे। दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे और आधी छोटी चम्मच हींग डाल देंगे और सारे चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अदरक और लहसुन को हल्का सा भूनना है। अगर आपको घी पसंद नहीं है तो आप इसमें तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अदरक और लहसुन को अच्छे से भून लिया है। अब हम इसके अंदर एक बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे। अब यहाँ पर मैंने प्याज डाल दिया और प्याज को भी थोड़ा सा लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक पकाना है। प्याज को एक से दो मिनट तक पकाना है। प्याज यहाँ पर अच्छे से भून चुका है। अब हम इसके अंदर एक बारीक कटा हुआ टमाटर डाल देंगे और साथ ही में स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। नमक से टमाटर जल्दी सॉफ्ट हो जाएगा। अब टमाटर को भी थोड़ा सा दो मिनट के लिए पकाना है ताकि टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। यहाँ पर टमाटर सॉफ्ट हो चुका है। अब गैस की फ्लेम लो कर लेंगे और फिर इसमें कुछ मसाले डाल देंगे। अब हम इसमें आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे, एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे और एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे और इन सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इन्हें लगभग एक मिनट के लिए भून लेंगे। अब ये मसाले अच्छे से भून चुके हैं। अब हम इसके अंदर जो दाल उबाल के रखी थी ना, वो इसमें डाल देंगे और दाल डालने के बाद दाल को और तड़के को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे मिक्स करने के बाद आप देख सकते हैं ये जो दाल है ना काफ़ी गाढ़ी हो जाएगी। अब हम इसमें पानी डाल देंगे। तो पानी यहाँ पर गर्म पानी का इस्तेमाल करें।
पानी आप अपने हिसाब से डालें, जितनी आपको दाल पतली या फिर गाढ़ी चाहिए ना उतना ही आप पानी डालें। तो यहाँ पर मैंने गर्म पानी डाल दिया है थोड़ा सा। इस बात का ध्यान रखिए कि दाल उबालने के बाद और ठंडा होने के बाद और भी गाढ़ी हो जाती है, तो पानी आप अपने हिसाब से डालें। आप देख सकते हैं हमारी दाल एकदम परफेक्ट बनी है, ज़्यादा पतली भी नहीं है, ज़्यादा गाढ़ी भी नहीं है, ऐसी दाल होनी चाहिए। अब इसे दो से तीन मिनट के लिए दाल को अच्छे से पकाना है। अगर आपको इसमें नमक कम लगे तो आप यहाँ पर थोड़ा सा नमक डाल सकते हैं। लास्ट में हम इसमें बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कई बार कई लोग इसके ऊपर घी का तड़का भी लगाते हैं, अगर आपको देना है तो आप दे सकते हैं। और ये हमारी दाल बाटी की सुपर टेस्टी दाल बनके तैयार है। अब बनाते हैं चूरमा। चूरमा बनाने के लिए दो से तीन बाटी लेंगे, इसे इस तरीके से तोड़कर मिक्सी जार में डाल देंगे और जार में डालने के बाद जार का ढक्कन बंद कर लेंगे और इसका दरदरा एक पाउडर बना लेंगे। तो आप देख सकते हैं बाटी को इस तरीके से पीसना है, पेस्ट बनानी नहीं है, दरदरा पीसना है। अब एक पैन में एक बड़ा चम्मच घी डाल देंगे। घी डालने के बाद बाटी का जो पाउडर है ना, जो चूरमा है वो डाल देंगे। अब इसे लो फ्लेम पर अच्छे से भूनना है। इसमें जो मॉइस्चर होता है ना उसको थोड़ा सा निकालना है, मतलब ये ड्राई होना चाहिए। लगभग इसे भुनने के लिए आठ से दस मिनट लगते हैं। आप देख सकते हैं चूरमा काफ़ी ड्राई हो चुका है। अब इसे एक बोल में निकाल लेंगे और इसे अच्छे से ठंडा कर लेंगे चीनी मिलाने से पहले। अगर आपने गर्मा गर्म चूरमे में चीनी डाल दोगे ना तो चीनी अपने आप पानी छोड़ती है, तो आप इसे गर्मा गर्म चूरमे में चीनी मत डालें। चूरा ठंडा हो चुका है। अब हम इसके अंदर बारीक कटा हुआ बादाम और पिस्ता डाल देंगे, थोड़ी सी इलायची का पाउडर डाल देंगे और तीन बड़े चम्मच पिसी हुई चीनी डाल देंगे, या फिर आप बूरा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ट्रेडिशनली इसमें चीनी की जगह बूरा का इस्तेमाल किया जाता है, पर मुझे वो नहीं मिला इसलिए मैंने चीनी का इस्तेमाल किया है। अगर आपके घर पर बूरा है तो आप वो डालें। अब ये हमारा चूरमा बनके तैयार है। अब दाल बाटी चूरमा तीनों चीज़ें रेडी हो चुकी है। अब हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। तो इसे हम राजस्थानी स्टाइल में सर्व करेंगे। तो यहाँ पर जो हमने पंचमेल दाल बनाई थी ना वो रख देंगे और इसके ऊपर घी का तड़का डाल देंगे और थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल देंगे। और इसी के साथ जो हमने चूरमा बनाया था ना वो रख देंगे और साथ ही में कटे हुए प्याज और हरी मिर्च और नींबू भी रख देंगे। तो यहाँ पर मैंने प्याज रख दिया और एक हरी मिर्च रख देंगे और थोड़ा सा नींबू रख देंगे। लास्ट में हम इसमें बाटी रख देंगे जो हमने बना के रखी थी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका कलर कितना अच्छा आया है। तो ये हमारी दाल बाटी चूरमा बनके तैयार है। आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई करना, आपको भी बहुत ही पसंद आएगा। और एक बाटी मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ।
इसे हमने घी में डिप किया था तो ये देखिए अंदर से एकदम सॉफ्ट और बाहर से एकदम खस्ता बनी है, एकदम सही तरीके से पकी है। ये रेसिपी बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही टेस्टी लगती है और दाल बाटी खाने का मज़ा तो हाथों से ही आता है। जब आप दाल बाटी अपने घर पर बनाओगे ना तो हाथों से ही खाना, चम्मच से मत खाना, हाथों से ये बहुत ही टेस्टी लगती है। और ट्रेडिशनली बाटी को तोड़कर प्लेट में डालते हैं और उसके ऊपर ये दाल को डालते हैं और घी डालकर खाते हैं। ऐसे ही खाने में मज़ा आता है। आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई करना, आपको भी बहुत ही पसंद आएगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें।